नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 22 ऑफ मई 2022 के बारे में। 22 मई 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे आज उपाय के बारे में, Angel Number के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और टुडेज मैजिकल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 22 मई 2022 रविवार का दिन रहेगा और आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। ये जो दिन रहेगा, ये दिन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा, इमोशनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, मेंटली आपको पीस देने वाला रहेगा और साथ ही साथ कुछ अच्छे काम होते हुए भी यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर दिन में थोड़ी सी खटपट भी यहाँ पर ज़रूर रहेगी और दिन थोड़ा सा परेशान भी यहाँ पर ज़रूर करेगा। कब से कब तक वो समय रहेगा ये मैं आपको बताता हूँ अभी। सबसे पहले आज के इस दिन में अगर आप कहीं बाहर जाना चाहते हैं, कहीं घूमने जाना चाहते हैं, कहीं यात्राएं करना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं, आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस दिन में यहाँ पर कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं, प्रॉपर्टीज देखना चाहते हैं, वो भी आप देख सकते हैं, उसके भी अच्छे योग यहाँ पर बनते हैं। आज का दिन इलीगल काम्स के लिए अच्छा यहाँ पर नहीं है, इसीलिए गलती से भी कोई गलती मत करिएगा, नहीं तो वहां पर आपको बड़ा भारी नुकसान हो सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस बनेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा फाइनेंशियली आपके लिए अच्छा है, फाइनेंशियली आपको कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं रहेगी। एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को इंप्रूव कर पाएंगे और एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को आगे लेकर के जा सकते हैं, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो आज का ये जो दिन रहेगा ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। हेल्थ आप सभी का अच्छा रहेगा, हेल्थ में कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं रहेगी, सिवाय थोड़े से हेडेक के या फिर थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर चिंता रहे, इसके चांसेस बनेंगे, बट हेल्थ को लेकर के मेजर कोई दिक्कत, मेजर कोई परेशानी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए रिलेशनशिप्स आप सभी के अच्छे रहेंगे और रिलेशनशिप में कुछ नई चीज़ें आप करने की कोशिश कर सकते हैं, कुछ नई चीज़ें आप आगे लेकर के कर सकते हैं, इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो डेफिनेटली रिलेशनशिप यहाँ पर पॉजिटिव रहेगा, हेल्थ यहाँ पर अच्छी रहेगी और रिलेशनशिप में आज के दिन आप कोई बड़ी पुरानी बात डिस्कस करना चाहते हैं या फिर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करना चाहते हैं और या फिर रिलेशनशिप को लेकर के फ्यूचर की कोई प्लानिंग करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। उत्तम दिन है, इसके लिए भी आप सभी को अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। रिश्तों को मजबूत करने के लिए वो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो कौन से समय पे करनी है वो मैं आपको एंड में बताऊंगा, तो उसे आप ज़रूर देखिएगा।
आज का जो दिन है ये सभी के लिए पीसफुल वाला दिन है, फैमिली के साथ गैदरिंग वाला दिन है, फैमिली के साथ मिलकर बिताने वाला दिन है। और आज के इस दिन में अगर आप सभी को कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है तो उन परेशानियों को आप आराम से ख़त्म कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे योग यहाँ पर बनते हैं। मन को प्रसन्न रखने वाला दिन है आज का, इसीलिए मन में चिंताएं न रखें, मन को प्रसन्न रखिएगा तो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के इस दिन में अगर देख लिया जाए यहाँ पे तो देश और दुनिया में भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं विचलित होते हुए यहाँ पर ज़रूर दिखाई देंगी। देश और दुनिया में कुछ बड़ा पॉलिटिकल मुद्दा यहाँ पर आज के दिन खड़ा हो सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। आज पॉलिटिक्स में कुछ नए परिवर्तन, कुछ नए बदलाव भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ किसी बड़े पॉलिटिशियन की सेहत में भी आज कोई परेशानी यहाँ पर देखने को मिल सकती है, तो उसके लिए भी उम्मीद करता हूँ कि कोई बहुत ज़्यादा खराब न्यूज़ ना आए, बट इस तरह की चीज़ें कहीं ना कहीं हो सकती हैं। राशियों के लिहाज से देख लिया जाए तो आज का जो दिन रहेगा वो मेष राशि के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मेष राशि के बाद मिथुन राशि के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तुला राशि के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कुंभ राशि और मीन राशि वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आज के दिन में अल्फ़ाबेट्स में यहाँ पर देख लिया जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, I, M, P, L, V, W और Z आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। नंबर्स में यहाँ पर बात कर लें तो आज का जो दिन रहेगा इसमें एक, तीन, पाँच, आठ और नौ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के मेडिटेशन के बारे में। आज के दिन आपको कौन सा वो मेडिटेशन करना है जिससे कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय रहेगा और परेशानियां कम रहेंगी और आप खुश ज़्यादा रहेंगे। आज के दिन के मेडिटेशन के लिए आपको क्या करना है नोट कर लीजिएगा फटाफट से। आपको आज के दिन ईस्ट डायरेक्शन में फेस करके बैठना है। आप कहीं पर भी बैठे हैं, ज़मीन पर बैठे हैं, बेड पर बैठे हैं, चेयर पर बैठे हैं, जहां पर आपकी मर्जी हो, ईस्ट डायरेक्शन में फेस करके बैठिएगा। जब भी आप बैठे आप येलो कलर कुछ साथ में रख के बैठे हैं, या फिर आप येलो कलर के कपड़े पहन के बैठे हैं, येलो आसन बिछा के बैठे हैं, और या फिर अपने माथे पर हल्दी का टीका लगा दीजिएगा और फिर बैठिएगा आराम से, वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में आपको क्या करना है, उन परेशानियों को सोचना है जो परेशानियां आपको अभी परेशान कर रही हैं और जिसकी वजह से मन में काफ़ी ज़्यादा चिंताएं हैं, आपको उनके बारे में सोचना है। बहुत ध्यान से समझिएगा। आप बैठ गए, उसके बाद आप परेशानियों को सोच रहे हैं, नोट कर रहे हैं थोड़ा सा कि अच्छा मेरे जीवन में ये परेशानी चल रही है, मेरे जीवन में ये परेशानी चल रही है। एक पानी का ग्लास अपने पास रखिएगा और उसके बाद ये परेशानियां सोचने के बाद एक गहरी सांस लीजिएगा और गहरी सांस लेने के बाद पानी का ग्लास पीजिएगा। पानी का ग्लास पीने के बाद शांति से अपनी आंखें बंद कर दीजिएगा और उसके बाद आपको क्या करना है, एक एक करके उन परेशानियों के हल के बारे में सोचना है। जी हाँ, ये परेशानी, इसका ये सॉल्यूशन है, उसको साइड कर दीजिए। ये परेशानी, उसका ये सॉल्यूशन है, उसको साइड कर दीजिए। ये चीज़ करिएगा। ये चीज़ जब आप कर रहे होंगे, मेक श्योर उस समय आपके जो थंब रहेंगे और जो फिंगर रहेगी, मिडिल फिंगर, ये इस तरह से दोनों हाथों की अटैच होनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखिएगा। हाथों की जो पोजीशन होनी चाहिए वो ये वाली रहनी चाहिए आपकी इस तरह से, और ज़मीन पर या अपने घुटनों पर रखिए अपने हाथों को।
और उसके बाद ये सारी प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशंस जब आपको मिल जाएं, उसके बाद आप ओम का उच्चारण करिएगा। आप ओम का उच्चारण करिएगा कंटिन्यूअसली, कम से कम 5 बार आप ओम का उच्चारण करिएगा, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद शांति से बिल्कुल रिलैक्स हो जाइएगा और सारी चीज़ें छोड़ के अपने जो आपने माथे पर हल्दी का टीका लगाया है वहाँ पर अपने आप को फोकस करिएगा, केंद्रित करिएगा। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। मेडिटेशन का जो रिजल्ट है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन आपका शानदार जाएगा, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो आने वाला समय रहेगा ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये जो पूरा साल रहेगा इसमें आपको अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिलेंगी। शादी आपकी हो सकती है, किसी पार्टनर के साथ आपकी कोई बहुत अच्छी केमिस्ट्री बन सकती है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर बनते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि कोई ऐसी दिक्कत कोई ऐसी परेशानी नहीं आएगी और बहुत अच्छे से आप अपने समय को आगे ले जाने की कोशिश करेंगे और अपनी लाइफ को स्टेबल करने का प्रयास करेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के Angel Number के बारे में, अफर्मेशन के बारे में, magical time of the day और वैदिक रेमेडीज के बारे में। उससे पहले अगर आप सभी लखनऊ से हैं, वाराणसी से हैं या फिर आप सभी दिल्ली से हैं, आप सभी के सामने डेट्स फ्लैश हो रही हैं। अगर आप सभी मुझसे मिलना चाहते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर WhatsApp पर मैसेज कर दीजिए, आगे की सारी जानकारी आपको WhatsApp पे मिल जाएगी। चलिए सबसे पहले वैदिक रेमेडी। वैदिक रेमेडीज में आपको क्या क्या करना है। आज किसी कार्य से, विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं, येलो कलर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, व्हाइट कलर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। आज के दिन में अपने फैमिली के साथ थोड़ा सा समय व्यतीत ज़रूर करिएगा, फैमिली के साथ खाना तो ज़रूर खाइएगा एक बार, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज के दिन में आपको क्या करना है, अपने बाहर ग्रीनरी थोड़ी सी देखने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा समय बाहर ग्रीनरी के साथ साथ पेड़ पौधों के साथ बिताने की कोशिश करिएगा, तो वो भी आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए आज के दिन में आपको रिलैक्स रहना है और अपने पार्टनर को अगर कोई गिफ्ट देना चाहें तो आज आप बिल्कुल दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा समय है, ये आपके जीवन में एक नया चार्म लेकर के आएगा, एक नई शुरुआत करेगा जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में जो मैंने अपनी मेडिटेशन बताया था ये पूरे दिन में वैसे कभी भी कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा, कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है। जब आप फ्री हो, जब आपका मन करे और जब आप उस मेडिटेशन को करने के लिए अपने आप को केपेबल समझे, उसी समय आप कर लीजिएगा। Magical time of the day आज का जो रहेगा, जो कि सबसे ज़्यादा अच्छा है हर चीज़ के लिए, वो आपका रहेगा यहाँ पर आज के दिन में साढ़े तीन, थ्री थर्टी से लेकर के फोर फोर्टी तक के बीच का जो समय रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा उत्तम समय रहेगा। इस बीच में आप कोई भी अच्छा काम करने की कोशिश करें, आपको अच्छा रिजल्ट यहाँ पर मिलेगा। एक चीज़ और कह देता हूँ यहाँ पर, सुबह साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के साढ़े दो बजे तक, 11:30 से लेकर के 2:30 तक के बीच का जो समय रहेगा ये थोड़ा सा परेशान करने वाला रहेगा। इस समय को आराम से निकालना आप सभी की जिम्मेदारी है। इस समय में कोई आर्ग्यूमेंट मत करिएगा, कोई परेशानी मत क्रिएट करिएगा, बहुत शांत रहिएगा तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा।
चलिए, आज का जो Angel Number है वो Angel Number आपका रहेगा 11055। बहुत अच्छा नंबर है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है और ये नंबर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहने वाला है। आज के दिन में जो Angel Number है उससे आप रिकॉल करें 3 से 4 बार, यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जो भी प्रॉब्लम्स है उसे आप रिकॉल करके सॉल्यूशंस को रिकॉल करें और ये Angel Number रिकॉल करें, आपको बहुत अच्छा फायदा देखने को मिलेगा। आज के दिन में जो अफर्मेशन आपको इस्तेमाल करना है वो अफर्मेशन आप नोट कर लीजिए कि कौन the next week holds lot of happiness for me, the next week holds lot of happiness for me. मतलब कि आने वाला सप्ताह जो है वो मेरे लिए काफ़ी सारी खुशियां लेकर के आ रहा है और आने वाले सप्ताह में मेरी सारी चीज़ें पूरी हो जाएंगी। ये अफर्मेशन अगर आप रिकॉल करते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। तो उम्मीद करता हूं कि ये रविवार का दिन आपके लिए सबसे अच्छा जाएगा और आप बड़े आराम से इस दिन को एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।